जो हमारा वाइस चैंसलर इस कैंपस में लागो करने को तुला हुआ है जब से आया है एक एक करके यही साजिस है कि कैसे इस युनिवर्सिटी में सिर्फ बिल्डिंग रहे और स्टुडेंट्स गायब हो जाए और खास कर जो मार्जनलाइस तब कैसे आते हैं जो गरीब तब कैसे आते हैं जो सब को निकाल दिया जाए और इसी लिए आज जरूरत है कि जो मूवमेंट हम यहां से सुरू कर रहे हैं सिर्फ यहां खतम ना हो इसको इस जैनरल इलेक्शन का इशू बनाना पड़ेगा मोदी जी आये पार्लियमेंट में बहुत बड़ी बड़ी बाते किये बोले कि दो दिन के अंदर हमने एड़लोएस का रिजर्वेशन दे दिया है हमने गरीब लोगों के लिए किया है आप सब हमें वोट दीजिए दो दिन के अंदर कोई नहीं कर सकता था हमारा प्रोस्पे लिख हो गया और उस पर यह वाइस चांसलर कह रहा है कि हम ऑनलाइन एक्जाम लेंगे आप सबागे ओनलाइन एक्जाम दीजिए सारे टीचर्स को यहां बोला गया कि आप अपना क्वेशन पेपर हमें सम्मिट कीजिए हम देखेंगे कि आप कितना सही है कितना नहीं है इस और इसलिए उसको इस कैंपस को छोड़ के जाना पड़ेगा और इसलिए जब मैंने बोला कि यह इशु को जैनरल इलेक्शन को होना पड़ेगा क्यों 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 कि यह मोदी जी बोले कि गरीब तबकों के लोग आएंगे 36 रुपे दे कि कौन सा गरीब आ पाएगा 25 रुपे का हुआ करता था और मेरे घरवालों ने मुझे भड़ने नहीं दिया कि इतने पैसे नहीं है हमारे पास और वह तब जब हमारे घरवालों को लगता है कि हम गरीब नहीं है ऐसी इस्तिती में हम यह फॉर्म नहीं भर सकते हैं वो कैसे सोच रहे कि यह फॉर्म हम भरते हैं वो सब देख रहे हैं कि आपकी जो साजी से सिर्फ एक युनिवर्सिटी बढ़वात करने को नहीं है इसको तो हम बचाने की कोशिज कर रहे हैं बागी हर जगा हो चुका है आप रिसर्च कर सकते हैं टिक लगा के किसी प्रोफेसर ने सही कहा कि जेन्यू का एक्जाम का सबसे बड़ी खासियत होती है कि चार ओप्सन अगर आपको दिया जाए आप पाच्वा ठून निकालेंगे क्योंकि इसी critical thinking को promote करता है जेन्यू कि अगर हम किसी question paper की बात नहीं कर रहे हैं हम critical thinking बहुत सारा जो perspective है उसके तुरू हम अपना perspective बनाना चाहते हैं क्योंकि हो सकता है आपने किसी एक नजरिया से देखा हो मेरा एक नजरिया है और इसलिए बार-बार जब reservation लागू किया जाता है, flood किया जाता है, क्यों किया जाता है, क्योंकि जब JNU में marginalized अपके के लोग आते हैं, तो अपनी जगा की बात करते हैं, अपने जो society में जो हो रहा है, उसको बदलाओ की तरह देखते हैं, और बार-बार जो हमारा नारा होता है, कि सिख्षा अगर होनी है, लड़ो पढ़ाई करने को, पढ़ो समाज बदलने को, क्योंकि हमें लड़ना पढ़ता है यहां तक आने के लिए, और इसलिए हम चाहते हैं, कि हमारे जैसे लोग आज सके यहां पर पढ़ सके, और यह उन सारी चीजों को बेच रहे हैं, सायद हमारे पुराने जैनरेशन के जो लोग हो, वो कभी सोच नहीं होंगे कि पानी हमें खरीद के पीना पढ़ेगा, लेकिन आज हम पानी खरीद के पी रहे हैं, और कल सिख्षा भी सब को खरीद के लेना पड़ेगा उसका प्रोसेस सुरू कर चुके है ये मोदी जी अभी जब पुल्वामा में चीजे चल रही थी इस कैंपस में है कैडमी काउंसिल को हमने रोका था बोला था हम नहीं चलने देंगे क्योंकि जेन्यूर एस यो को नहीं ब पुलाया गया है और उसमें ये सारी पॉलिसी लेने वाले थे जब हमारे देश में हमारे जो सुरक्षा हमें जो करते हैं उन पर इतना बड़ा अटैक हुआ हमने बोला कि हम प्रटेस्ट नहीं करेंगे और हमने उनसे भी रिक्वेस्ट किया कि आप यह सब चीजे मत पुलिसी लाते रहे हैं उसी तरह मोदी जी पे अपना कैंपेन करते रहें और उसी दोर में पाच हवाई अड़ा को बेच दिया और यह हमारा एजूकेशन बेच रहा है ऐसे दोर में जब इलेक्शन हो रहा है तो इन लोगों को एक्सपोज करने की जरूरत है यह जो RSS BJP के लोग है हमें जो नाशनल एंटिनाशनल का डिबेट सिखा रहे है हमें नाशनल बनने की बात बता रहे हैं हम उनको कहना चाहते हैं कि हमारे जैसा लोग हर एक इंसान हर एक घर में होता है जो जे निवाने का सपना देखता है जो पढ़ने का सपना देखता है एक अच्छे भारत बनाने का सपना देखता है उनको यह बताना चाहेंगे कि मोदी जी है तब मुम्किन नहीं है सिख्षा है तब मुम्किन है सिख्षा है तब समानता है सिख्षा है तब सम्मान है सिख्षा है तब विकास है ये सारी चीजे उनको समझानी पड़ेंगी आपको लग रहा है कि बिना एजुकेशन का डेवलप्मेंट हो सकता है नहीं हो सकता है आपको लगता है कि नौकरी पकॉरे तलना आपके लिए साइबर सेल में काम करना ये नौकरी है लेकिं ये देश आपको exposed करेगा बोलेगा कि आप ये जो फॉल्स डाइकॉर्टमी क्रियेट कर रहे हैं इंटर्नल एनिपी इंटर्नल एनिपी तब से किये जा रहे हैं हम पूछना चाहते है और हम ये बताना भी चाहते हैं तब ये सावरकर का फोटो इधर लगा है ये लोग ही बिटिसर्स को लेटर लिख रहे थे कि हमें माफी दे दीजिए और अभी ये बोल रहा है कि मृत्यू जीतेगा या फिर मृत्यू जीतेगा ये सावरकर जब माफी नामा दोगे तो सावरकर जीतेगा माफी नामा दोगे देश बेचोगे तो कौन जीतेगा सावरकर जीतेगा अगर इनकी चलती तो बिटिसर के गुलाम होते हम अभी अभी भी हम गुलाम होते अगर इनकी चलती और इसलिए फिर से एक बार ये दौर आ गया है कि एक ऐसे लोग है जो फिर से हमें गुलाम करना चाहते हैं जो देश को बेचना चाहते हैं अलग-अलग तरीकों से हवाई अड़े बेच दिया लाल किला तक बेच दिया लाल किला और इसी लिए इसी लिए जब सब कुछ बेचने की बात चल रही है तो हमें बताना पड़ेगा कि हम भगत सिंग के जेनरेशन से, जो अंगर स्टाइक भी किया, हस्ते हस्ते फासी पे चड़ गया, लेकिन अपनी लड़ाई चलाता रहा, ये बोलता रहा कि अगर इंडिया होगा, तो एक ऐसा इंडिया होगा, जिसमें सब को समानता होगी, सब स सब मिलके इस बुंते को आगे लेके जाएं और इनको बोले कि आप चाहते हैं अंटिनाशनल, नाशनल का डिबेट करना, हम इन सारी चीजों पर डिबेट करना चाहते हैं, हम पूछना चाहते हैं कि हमारी नौकड़ी कहां है, आप बताइए, हमारा एजुकेशन कहां है, आ इसी के साथ ये बोलते हुए यहाँ पे इस वाइस चांसलर का पुतला हम देहन करेंगे उसको जलाएंगे क्योंकि वो रेप्रेसेंट करता है इस कैमपस में उस सोच को और उसके साथ साथ इस जो आंदोलन को यहाँ से जो आग जले कि उसको हम आगे लेके जाएंगे यह देट नहीं आ रही है एंफिल पिएजडी में लोगों को रिसाच करना नहीं देना है एक सेंटर एक्सक्लूजन का उसमें स्टी का सीट नहीं है इस्टेवरा एक्सक्लूजन क्या होगा आप डेप्रिवेशन पॉइंट इसके लिए जैनियू जाना जाता है वहाँ पे डेप् कर रहे हैं जब पूरा SL बोल रहा है कि हमें लाटरल इंट्री का एक्जाम चाहिए ऐसे दोर में जब यह सारी चीजे कर रहे हैं तो हमें यह समझना पड़ेगा कि हमारा जो एनिमी है उसको अब उखार फेकना है और इसी लिए इसको चलाने के बाद बाकी स्पीकर्स इसको ब बोलाई बोले